अभी हम BPSC के विगत Questions का Study का दे हैं Question का Study क्यों कर रहे हैं? पहला सवाल तो यह है क्योंकि कोई भी एक्जाम यह UPSC हो या BPSC हो इसमें बहुत जरूरी होता है कि आप syllabus को समझें और syllabus के साथ आप previous years के questions को link करके पहले समझें जब तक जिस बैटल फिल्ड में आप जा रहे हैं उस बैटल फिल्ड का पूरे territory को आप नहीं समझेंगे आप सीधे कुदेंगे unguided missile की तरह तो आपका target hit नहीं करेगा आप failure में होंगे मैं UPSC जब qualify किया तब से आज तक या BPSC भी मैंने qualify किया तब से आज तक मैं यही मूल मंत्र दे रहा हूँ कि you be a guided missile कम मेहनत कम टाइम में कैसे पढ़ा जाए strategy क्या होनी चाहिए कि आप exam को crack करें एक नमबर से आपका exam छूटे या 25 नमबर से छूटे बात बड़ाबर है failure is failure लेकिन एक तरीका हो सकता है कि आप exam में बहुत ऊपर नमबर ला सकते है जैसे 100 नमबर पर selection हो रहा है you get 120 marks मैं अपनी बात बता रहा हूँ 120 का उसे में optional का paper होता था PT का एक optional में 120 questions आते थे में 108 से नीचे नहीं जाता था जबकि शमाने बच्चे 1992 पर रहते थे तरीका है आशा नहीं थे कि मेरा knowledge मेरे विशाय का मेरा जूलोजी paper था optional में और psychology जूलोजी में मेरा मतल यह नहीं था कि मैं बहुत अच्छा सब बच्चे मेरे से जादे जनकार बच्चे होते थे लेकिन के strategy के था त्यारी करते थे वह यह strategy में बताने जा रहा हूँ exam crack करने के strategy कैसे आप वैग्यानिक धंट से चीजों को समझेंगे कि surgical operation की तरह आप 120 मार्स BPSC में ले आएंगे प्रस्ण पत्र के साथ हम इतिहास को पर रहे हैं अभी हम क्या कर रहे हैं इतिहास पर एक surgical operation कर रहे है क्यों इस domain से आ रहा है domain domain में बोल ला हूँ याद रखिएगा domain study कहां से आ रहा है क्यों आ रहा है एक प्रस्ण के साथ समझना शुरू करते हैं ज्यादे टाइम नहीं लेते हैं जैसे काकोरी ट्रेंड डकैती कांड में किन क्रांतिकारियों को फांशी की सजाद दी गई थी कि वूए दे रिवोलुश्टनरीज विए इग्जेक्यूटेड इन काकोरी ट्रेंड रॉबरी केस काकोरी भाई आप पहले तो जानिये थोड़ा इंडिफ जा रहे है क्योंकि क्रिश्टन के नलेशी से में स्क्रीपर काकोरी है कहां यह सा जहां बादे से लखनों के बीच क की एक जगह है एक काकोरी रेल्वेस्टेशन है आपके सामनी स्क्रीपर में दिखा रहा हूं काकोरी रेल्वेस्टेशन है काकोरी रेल्वेस्टेशन ट्रेन है यह ट्रेन से हजाबाद से लखनों वा रही है और एक घटना है आपका 1925 का परहाप से 9 अगस्त का 9 अगस्त 1925 यस हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसीेशन एचार इसे में नाम था बाद में नाम हो गया हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन एसोसीेशन 1925 यह लोगनों फॉर्म किया था एक कि नहीं रिवलुश्णरी वे में बीपन से लिया जा सकता गंधी वास नोट इंफेवर उ मिन्स बहुत जादे महत पूर्ण होता है इसलिए गांधी जो लोग भी मिन्स शात्मक की बात करते थे गांधी बोलते नन वाइलेंट तो इडिलोजकली गांधी इन बच्चों के साथ शाहनभूती बहुत रखते थे लेकिन वो जानते थे कि ये बच्चे हैं अभी इनको उम प्रप्लिकन और शोशियेशं के लोगों ने जिकर किया कि वह है यह यह वी पंट चाहिए हथीहार के लिए पैसे चाहिए यह कि इन्होंने चार वीपन पहले खड़दे कम पैसे हैं जादे वे पन चाहिए थे यह मौजर है जर्मणी का मैं पिछिगे क्लास में बता चुका को इस माउजर के पीछे जो एक बट है इस बट को थोड़ा लंबा खिश दीजिए ऐसे करके ऐसे लगता था कि यह जो है अगदम भिहानक राइफल है है ना यह एकदम एक फॉर्टी सेवन तो इस समाने का लोग बड़े ड़ते थे तो यह चार लेके चर्क है और शोला शत्र लोग थे और इन लोगों ने यह जो यहां पर दिया हुआ है कि एट डाउन ट्रेन को लूटा और जब बक्षे को मारने लगे तो हथोरा से एक आदमी ने बंदू कुछ पर चलाया हथोरा का तालाक उपर में बंदू छिटा कि एक आदमी की मौत हो गया एक शक्स मारा गया यह जादे प्रॉलम हो गया एक अंजाना भी मारा गया और इसमें जब इसकूशन हुआ तो इनके इसकूशन कौन कौन हुआ बिश्मिल ठाकूर बिश्मिल स्वारी राम प्रशाद बिश्मिल ठाकूर रोशंशी राजदेनात लाहरी और अस्पा खुल्ला खान इन यह पार्क में जो है गोली मारती गई है ना मार दिया तो यह चंशेकार जाद बोले मुझे तो जिन्दा नहीं पकड़ सकते तो भागते रहे तो खेर इन लोगों को यह हमारे तो यहां पर जो आपको कुश्चन है इस कुश्चन से आप आप हम आपको कहानी सुनाए ठीक है त क्योंकि एकजामिनर ने मैं कुश्चन सटा रहा चुका हूंगा थो मैं आपको माइंड़ सेट बताता है एकजामिनर जो कुश्चन करता है क्योंकि examiner जो चार option देता है वह चार option आपके syllabus के इरदगिर्द से ही देता है confusion create करने कि यही psychometry है जिए psychometry के हम बात कर रहा है psychometry psychometry एक अप्रोच है इसके द्वारा आप साइकोलोचकल बैसिस पर कुष्टन्स में अब्जेक्ट डालते हैं मनले के ऑप्षेंस तो यहां पर इन्होंने क्या किया है डाला है वीड शावर कर वाशुदे चापेकर प्रफुल चाकी खुदी रामबोश शुरेशेन उधमशी यह हलाकि आंशर क्या है राम प्रशाद बिश्मिल अस्फाकुला लेकिन यहां पर यह भी आपको जानना चाहिए इनके बारे में क्या नाम बोला मैंने वीड शावर कर बड़ा महत्तुपूर्ण है आज के संदर्व में वीड शावर कर से पुछे जाने की उमीद आप कर सकते ह हैं तो वीड शावर कर विग आपके कुश्टन के परिफ्री में आते हैं प्रफुल चाकी खुदी राम गोश यह किस कप थे कैसे थे परफुल में इनको एजिकुशन हुआ था शूरिशेल एक अलग उधमशी इनको तो वाई यह काकोरी कॉंस्पिरेशी केस चे संबंद ल पढ़ने की जवरत है क्योंकि एक कुश्टन यहां से आ रहा है इसके अलावा इनके परस्लीटी को समझना इतिहास में जब ब्रक्ति के ब्रक्तित्तों को समझ लेते हैं समय को समझते हूँ अन्वेन अन्हाव यही तिहास है अब पीशे का वाई से मेंस में कुश्टन आ जाते हैं यही है नहीं हूँ वेन वाव वाई अन्वाव वेर भी है टाइम फ्रेप है नहीं अन प्लेश यह तिहास में हमेरा क्लाश एक आएश के बच्चे को जब पढ़ाते हैं कि 4W1H हाव अब हम आते हैं राम प्रशाद बिश्मिल जी का राम प्रशाद बिश्मिल जी का जो पर आप विकीपेडिया में आपको पढ़ना चाहिए देखना चाहिए एक कुश्चन और पूछा था पिशले क्लास में शायद मैंने उसका उत्तर आपको बताया रहा शर्फ फरोशिक क तमन्ना बिश्मिल अजीमाबादी ने लिख लेजए बिश्मिल अजीमाबादी ने तो जरूरी है एक चीजा और समझने कभी पीएश्ची के ट्रेंड शे कौन शाय नारा को कष्चने गळः था पॉपलराइज किसी ने किया गठा किस्मे तो चैसी इन क्लाब जिंदाबा किसने किया जय हिंदी किसने बोला किसने उसको पॉपलराइज के लग है करने वाले लग होंगे जैसे शर्फ रोशी की तमना अब हमारे दिल में है तो बिश्मिल अजिमाबादी ने इसको किया था कि ए शहीदे मुलक मिलत मैं तेरे उपर निशार ले तेरी हिम्मत की चर्चा गैर की महफिल में है शर्फ रोशी की तमना अब हमारे दिल में देखना है जोर कितना बाजवय का दिल में है बड़ा पॉपलर हुआ तो उस चमाने में तो थोड़ाशा आप इस को फ्रेम में थोड़ा अंदर घुशिए कुस्चन के साथ और थोड़ा गाइडेंस ले लगता है उस perspective में probing कीजिए probe कीजिए इस perspective में मतलब probing मतलब कैसे question पूछागा जासुष की तरह है तो वाई सहाब आप पढ़ ले जाएंगे मन भी लगेगा पढ़ने में है ना तो एक question से आप उसके domain में घुष चाहिए कीजिए domain का study कीजिए मैं आपको guarantee देता हूं कि समानने वे में जो questions परहाए जाते हैं लोगों के द्वारा हमारे बहुत सब्सके द्वारा उसके द्वारा टाइम कम लगेगा question भी होँआ पकड़ा जाएगा सही answer भी आप देंगे और आप ज्यादे करेंगे अपनी सिंथ मानिए इस तरीके से अगर आप पंदरा दिन पढ़ लेते हैं पांच साल के biggest questions को यकीन मानिए कि आप बिल्कुल उस margin पर पहुंच जाएंगे जहां पर की से selection शुरू होता है लेकिन मेरा है कि मानने 100 पर selection हो रहा है तो I require 120 marks और इस 120 marks के लिए फिर हम थोड़ा और आपको idea बताएंगे कि how will you attack ठीक है तो चलिए एक question से हम समझ गए अब जैसे कि अब यहां कि वीर्षावरकर की बात हुई वीर्षावरकर को समझना पढ़ना बहुत जरूरी है जब वीर्षावरकर की बात करेंगे तो किसकी हम बात करेंगे दुबारा में हम बात करेंगे वीर्षावरकर मीश यहां पर हम बात करेंगे अभिनाव भारत का अभिनाव भारत जब अभिनाव भारत की बात करेंगे तो भाई कहां महराष्ट्रा शावरकर जी इंग्लेंड गया है इंग्लेंड में वो शाम जी कृष्ण वर्मा के संपर्क में आए इंडिया हाउस लंदन में था नेशनलिस्ट होट के लिए जगा जानी गई बहुत जब जानी गई इंग्लैंड में मतलब कि आप जो है एकदम चिराग तो ले अंदेरा तो नहीं होता चिराग तो ले आद में पकड़ लेता अंदेरा होता है महां खोल लिया थो अंडिया उस एक महल खराब कर रहा है सेडिशन है तो इसको बैन कर दिया इंडिया हूस को श्राम जी कृष्ण वर्मा इसके फाउंडर थे इंडिया हूस के कुष्चन एक बड़ आ गया इंडिया हूस से कुष्चन हमें के अंदर में हम कौन सा वर्ड यूज के पिछले अभी थोरे दर इंडिया हूस के अंदर में यह इंडिया हूस जो है यह महतपुर्ण है और इस इंडिया हूस में आपके जो लोग है इंडिया हूस कब बना था इंडिया हूस हम कहां बात कर रहे थे इंडिया हूस इंडिया हूस बना था आपको 1905-1910 तक था पांचल चला लेकिन ठीक है पकड़ लिए पॉलिटकल एक्टिविजम था बैन किया गया था इसमें बिनायक दमोदर सावर्कर है भीका जी कामा भी यहीं पर है भीका जी कामा याद कि यह फिर कुष्टन पूछा है भीका जी कामा वहां पर है इंडिया हो इसकोलर्शिप बच्चों को बुला लेता था लोग कांटेक्ट में आते थे इसमें डालना और रिवॉलुश्णरी ट्रीजम के बीज डालना शुरू होता था तो विका जी कामा जो रिवॉलुश्णरी जो एक फ्लैग काम जिक्र कर रहे हैं तो जो कुष्चन पूछ दिया गा था इस्टूट गार्ट फ्लैग इसमें लाल रंग बुद्धिजम का आपको फ्लैग आपको पूछा गया था इस्टूट गार्ट फ्लैग कहां फढ़ाया था इस्टूट गार्ट जर्मनी में इंगलां में तो फढ़ा नहीं सकते थे विकार जी कामा एवी कुष्चन पूछ दिया कहां हम आपको डोमेन मे में घुषा रहे हैं माइडियर एस्टूट माइंड दी वर्ड डोमेन में घुषा रहे हम आपको लगातार बीपेस्ट का कुष्च दिये जा रहे हैं हर शाल आपको कुष्चन देंगे महां से इटमीश के रिवॉलुशनरी टेरोरिजम से कुष्च आते हैं तो मुझे यंश ग्यों के रिवॉलुशनरी टेरोरिजम के पता दिया कि जो अंदोदनकारी थे जो रिवॉलुशन की बात करते थे अब वीर्शावरकर जी उसके कॉंटेक्ट में आते हैं और वीर्शावरकर जी प्रभावित किसे हैं मैंने क्या विख वाला अबिनों भारत इंडिय काऊ प्रभावृत हैं मुशोलनी चरह अब बतादें मुशोलनी को प्रभावृत प्रम गलत हैं हथियारु की phrase जानते हैं मुशोलनी के आत्म कत्राव olması इसकी गांधी की गांधी की भ्यूत्य-ध्य नंबायलेंट बच्चे हैं शानभूती रखते हैं गांदी लेकिन कल्ट तो वही है और सेडिशन के कारण जो है इंडिया हॉश के लोगों को अनलवफूल अक्टिविटी के लिए पकड़ा गया और शावर कर जो है फ्रांस के पास जब बंदरगाह के नई दिख जहा जा रहा था तो वहां पर उसाइड को कुद गया वहां के गलिया उनको पता थी पौलिस को बाद में पकर लिया और चुकिए बचने के लिए कुदे थे यह बहुत बड़ा अपराद माना जाता है कि जेल से जाते हुए कैदी अगर जा रहा है कोट में भाग जाए तो वह अपराद बहुत बड़ा शंगीन हो जाता है तो इस कारण गानल देता है U-Pac-E-C-O-O-P-A-C दीयान देता है वी पी-ए-C-E-C-W-O-P-A-C-C-E-C-P-E-C-E-C-E-C-E-C-C-E-C-E C-E-C-O-C-C-E-C-E cos E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-C-E-C-E-C-E-C-C-E-C-C-E-C-C-E-C-E-C-C-E-C-C-E-C-C-E-C-E-C-C-E-C history so that कि आप एक्जाम में कुष्टन सही करेंगे अगर इस तरीके से आपने पंद्रह दिन पढ़ाई किया है कुष्टन पांच साल के कुष्टन को पंद्रह दिन आप ढंक से ऐसे घुश के पढ़ लिये हैं यकीन मानिया कि आप BPSC के एकदम निकलने वाले कंडेटा हो गया है मैं आपको बार-बार में UPSC में एकी बात बोलता हूं UPSC आइस एक्जाम में कंपुटिशन तो मातर 4000 के बीच में ही है भीर मात नौ लाग चार हजार बच्चे जो किया के स्ट्राटजी के तहत अटक किये हुए रहते हैं और निकलते ही हैं इस शाल नहीं तो अगले शाल निकल ही जाएंगे उनको कोई नहीं रोक सकता है निकल जाएंगे उनका निकलना है लेकिन यह है कि यह आप VPSC के भी भीर में वही 2000 बच्चे होंगे जिनके बीच में कंपुटिशन होगा आप इस स्ट्राटजी पर आईए यह स्ट्राटजी बहुत ज़रूरी है यह गाइ चंदर में इंडिया होसे स्थापक कौन थे श्राम जी कृष्ण बर्मा अब यह इसमें राश्विहरी बोष्ट का नाम है देख लिजे राश्विहरी बोष्ट कौन थे रामचंदर जी कौन है तारगदास कौन है पढ़ लिजेगा थोड़ा से भागलपूर में नमक शक्त चाहिए बिहार में क्योंकि बिहार के इतिहास परना याद की चलिए बीहार में बदो इदिफकल्ट कुस्टन है लेकिन हमारे कुछ भायों ने गाइड दूड में इसको रखाया में इसको अलग से पढ़ा हूँगा जैसे के 120 का तो मैं आपको क्या बोला कुस्टन के कि इस तरह के questions थोड़े बढ़ने चाहिए तो इसे दो चार पाच questions बताने अधर वाई यह question आपके गलत होने की संभावना रहती है special class कहां से लूँगा वाई एक जागरन जोश ने general knowledge में modern history of India यह मैं link दे देता हूं यहाँ पर कुछ दिया है कि बिहार से संबंदित बिहार के संबंदित चीजों को हमें बिहार के दिहाज बिहार का भूगोल में पढ़ने की जवरत होती है होगी कि अब यह question है उन्हें 49 में बिहार में अम्बारिश अत्यागरा का नित्रतु कि इसने किया था टिफकल्ड कुश्चन है नॉर्मल नहीं पढ़ा जा सकता है अब रहुल शांस्क्रित आना पढ़ लेंगे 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 ना बारिश अत्यागरा का जिक्र नहीं आगा यह बिहार का कुछ जो कमपाइलेशं से जो हम लोग बनाय हुए कुछ तो फैरि ये विंग कुछ मसाला आशा जो कारीकर जाता है टबी तर्का ज़ूस ने तो वह तरका का मसाला जो है वो अलग मैंजांते बनाए गाए ताकि आप सो पर तो आप ऐसी पहुंच जाएंगे कुस्टन के स्टेडी करते ही करते आप देखेगा के सो कुस्टन तो हम सही माड़ ले जाएंगे लेकिन हमको पहुंचना आप 120 तक है कुछ स्ट्राटजी और कुछ इस तरह के इस्पेशल प्रेशीपी जो विशेश पकवान है वह मैं आपको अलग से बनाना का मात्रा शिखा दूंगा तो अमबारी सत्य अगरा राहुल संक्रितान है राहुल संक्रितान का पढ़ना चाहिए आपको यह बड़े इंपोर्टेंट है इनको आपको जानना होगा रिजन इस आपको जानना ही चगह है आधनिक बिहार का निर मात्रा किसे कहा जाता है से अंग कर शषिदानद सिंह का शिखाना का शेस्ट्रा लेकित नींद ना करें आए क्ट सिन्हा लाइबरेडी चला जाना चाहिए क्योंकि वहां से आपको एक दो कुछ्छन पता नहीं घूम रहे हैं मुजियम में चले जाए बिहार मुजियम में कभी मौका मिले जरूर जाए एक दिन आप लगाई है मज़े से घूमिया वहाँ चार्ट पकोड़ा खाई है लेकिन बात है कि वहाँ पर घूमने पर एक एक सेक्शन में थोड़ा टाइम देंगे मैं बता रहा हूं एक बार मैं मुजियम में गया और संजोग ऐसा था कि बच्चों को निमस्मेटिक्स वाला सेक्शन में जाकर पढ़ा रहा था तो इतना अच्छा निमस्मेटिक्स हो गया था तो यह है आपका लेकर तो आप खुम लिए तो शर्गनेश की अचार्ज नरेंद्र देव सोशलिस्ट होट के बारे में आप समझ लेंगे इस तरीके से थोड़ा कुश्चन पूछे शर्चिदा अनंद शिन्हा बड़ा इंट्रेस्टिंग है यह सुप्रीम कोर्ट में मतलग कि यह हमें लगता है कि यह 1910-20 के बीच में आ गए होंगे इंडरी लेसिलेटिव एसेंबली में थे डिप्टी प्रेसिडेंट अफ बिहार थे अब बोले प्रेसिडेंट पर लिजेगा 1935 के रितिकिर्द में क्या घटना घटी थी कि बिहार में प्रेसिडेंट हुए मुहमद यूनिस कौन थे तो इस अब पर लिजेगा और 9 दिशंबर 1946 को जब कंस्टिचुएंट एसेंबली में चून लिया गया है और टेंप्रेसिडेंट थे यह भी बड़ा इंपोर्टेंट है अजब कंस्टिचुशन बन रहा था तो पटना में थे साइन किराने के यह भी बिहार के तिहास के अंदर में घुष्टने की जवरत होती हूँ में अलग से पढ़ाऊंगा यह पढ़ाऊंगा लेकिन आप समझेए कि लिंक करना कैसे होता है तो मुझे लगता है कि आप जो है यतने परिप्रेख्ष में जो मैंने अक्षट करना सिख जा दूगा अप दीपो भवा, अपना प्रकाश खुद बनो, कौन बोले थे, महात्मा बुद्ध, कब बोले थे, जब उनका महा परिंद्रवान हो रहा है, महा परिंद्रवान थे मल्ल की राजधानी, कुशी नगर में, साल ब्रिक्ष के नीचे, आनन्द को बोलते हैं, पानी ले के आओ, और जानन्द बोलता है, मैं तो नहीं बनूगा, मैं अरिहंत नहीं हो पाया, अरिहंत क्या इभी के मैं लिजएगा, तो बोलते हैं कि आप अपना प्रकाश खुद बनो, आपके बाद कोन मेरा गुरू होगा, तो बी और ओन टीचर, अप दीपोगा, तो मैं आपको अपना बड़ा मज़ा आएगा पढ़ने में, धन्यवाद मैडियर इस्ट्रेट